आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार जुला कोट ने फैसला सुरक्षित रखा इस मामले में वकील ने बताया कि जज कल आदेश देंगे कल दोपहर तीन बजे तक फैसला आएगा बता दे मुसलिम पक्ष ने आज कोट में अपनी दलील रखी साथ ही दोनों पक्ष के अधिवक्ता ने 1991 वर्शिप आक्ट और प्रतिदिन पूजा करने को लेकर जुला कोट में बहस की ज़ुरान कोट के बाहर सुरक्षा के कड़े इंतिजाम भी देखने को मिले तो आज पहली सुनवाई थी जिसे पूरा कर लिया गया है आपको बता दे कि सुप्रीम कोट ने इस सुनवाई के आदेश दिये थे जिसके बाद ये सुनवाई की गई है फैसला सुरक्षत रख लिया है ग्यन वपी मामले में जिला को उठने और इस पर फैसला आएगा श्रिंगार गौरी की रोजना पूजा की मांग है हिंदू पक्ष की मांगों से एक, दूसरी मांग है, हिंदू पक्ष की वजु खाने में मिले कितें, तो हिंदू पक्ष की नंदी के उत्तर में मौझुत, दिवार को गिरा कर मलबा हचाने की मांग, शिवलिंग की लंबाई चुड़ाई जनने के लिए सरवे की मांग साथी इन साथ मांगों को लेकर आज सुनवाई हुई है जसमें कोट ने अपना फैसला सुरक्षत रख लिया है यानवापी मस्जुद मामले पर कुल तीन याचिकाई दायर हुई है और जिला जज डॉक्टर अजे कुमार विश्वेश ने इसकी सुनवाई करी है वानारसी से ये खबर आज सामने आई है जहाँ पर जिला कोट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है काफी लंबे समय तक ये बहस होती रही और इस खबर में मैं से जज़द बादचीत के लिए समधाताँ नेतिन कुमार जुड़ चुके है नेतिन आठ हफते में ये सुनवाई पूरी करने के सुप्रीम कोट ने आदेश दिये है जिला कोट को और आज पहली सुनवाई हो गई है पैसला भी सुरक्षित रख लिया गया है क्या कुछ जानकारी हो देखिए जिला नियाले वारटी में सुनवाई हुई थी और सुनवाई इस आधार पर हुई थी कि मुझे पक्षिकारों की तरफ से याचिका जूपड़ी है जो वर्षिप एक है उनी सो एक्यानवे उसका हवाला दिया गया था कि अनियम साथ 11 में लिखा हुआ है कि कोई भी पुरानी जगा जहां पर पूजा पाट होई आई है या पर नमास पाट होई आई है उस जखा की अगर आज़े गाए जाए जाए जो आदार पर पूट इस तरफ से कहा गया था कि जी ज़ी ज़ा जज जाने और जी लाफ जाने क्योंकि वह भी आजानी है और उनकी तरफ से जाए जिसमें आजड़ाय और जो कोट की तरफ सेए जिए जादार पर यह कहा गया था कि इनकी जाज प्रताल कर ली जाए और इसके बाद इस सुनवाई को और इसके पाट तिकाए पड़ी है उस सुनवाई को आगे बढ़ाया जाए पिलहाल आज कोट की तरफ से एक लंबे समय तक इसकी हेरिंग करी गई और हेरिंग होने के बाद इसका जो पैसला है वो कोट में सुरक्षिश कर लिया है कल दो बजे का समय बताय जा रहा है कि कोट जो है अपना पै को खारिज किया जाएगा या फिर इस वीडियोग्राफी और पोटोग्राफी आखे आधार पर इसकी जो याचिकाए पड़ी है उन्हीं याचिकों पर सुनवाई होगी बहुतरी एहम चीज यह है कि आपोट में जो दोनों ही पक्षकारों के वकील से उनकी तरफ से भी इस पर इस पर भी चर्चा हुई है फिलाल अब कोट कल इस पर अपना फैसला देगी और उसके बाद कुदा सिलेगा कि किसी याचिका और आगे इसके अलावा जो बाकी की याचिकाए है उन्ही याचिकों पर सुनवाई होनी है या नहीं जो बिलकुल बहुत बहुत शुक्रिय हम आसे जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर हमासे समधाता नेतिन कुमार जुड़े थे तो कल दो बजे फैसला आएगा आज कोट ने फैसला सुरक्षत रख लिया है सुप्रीम कोट के आदेश के बाद सुनवाई करने की इजासत मिली जिला कोट को औ आठ हफते के अंदर इस पे सुनवाई करने की और आदेश देने की बाद कही है सुप्रीम कोट ने यूपी की अठारवे विधान सभा का पहला सत्र आज से शिरू हो गया है और राजजपाल का अभीभाशन शिरू होने के साथ ही समाजवादी पार्टी के विधायकों ने महेंगाही बिरोजगारी जिसे कई मुद्दों पर राजसरकार के खिलाफ जम कर हंगामा किया जबकि राजपाल का विधान सभा में भाशड करीब एक घंटे तक चला और इस दौरान अभी भाशड के बाद विधान सभा में राश्रगान भी गाया गया बतादे कि सभा विधायकों के हंगाम के बाद यूपी विधान सभा कल 11 बज़े तक के लिए स्थागित कर दी प्रदेश की जंका बारत निर्वाचन आयोग एवाँ निर्वाचन प्रक्रिया से जुड़ हुए सभी अधिकारियों को, करमचारियों को, एंद्रिय पुलिस बार, राज़ पुलिस बार, अंड़ समस्ता अधियर को, वो अधाई से अभी नदन करते हैं, माने लिए इस ख़बर पर मैसे जदवाचीत के लिए समधा तो ग जमता के बुक्ते उठेना होगा है, जराल राज़ पुलिस बार होता है, वो अमेशा पर अधारमा को, पुलिस बार चरू करेंगे, कि हम तरकाव घिनने का प्रिया जाएगा, बैनर भी लगाए गया गया, और राज़ पाल की सभा घंते के अभी वासन के दिनावन लगाता जराल गवरनडर गुबेक के नारे भी लगाए गया, तो यहाँ पर अधा बार होता है, यहाँ पर भासन के दोरान भी एक आ गया, कि परकार कारूब तरकार बिरिद्गारी और पैंसर बाली इसे तमाम मक्तों पर तीशे हो रही है, और बट्ता की संद नहीं रही है, इसकी क्या कुछ असर देखने को मिल सकता है जबार के कारिवाई में? पार्टी कमें तमाम लोगों से उनका अपनुष्टी बहाव जगराता है, और आगे बाली समय में क्या होगा इसे तो इससे पहले ही समझ में आगया था कि आज हंगामा होना है, लेकिन जो मुद्दे उठाए जाए जाएंगे जिस तरह से विपक्ष कहता है, कि विपक्ष क अवाज दबा दी जाती है, अब जब सदन में बोलने का मौका मिल रहा है, तो क्या हंगामे और नारे बाजी कर के ये वक्त गवा दिया जाएगा, इस बारवी हर बार की तरह, जो सदन की कारेवाई बुलाई गई गई है, उसका वक्त इस बार भी खराप किया जाएगा? क्या? आपको जन्ता के लिए लड़ना है तो आपको सब्सक्त में सांती पुल-माहूर के सार अपनी बात रखनी पड़ेगी और साथी सार आपको धरातल से प्रसंड कर जा होगा जबता है जन्ता की बात को सरकार को पोच्छा पाइंगी जी गौरव चबशारी को विधान सभाव मे और बजट भी पेश किया जाएगा तो इस बजट में किन-किन चीजों का ध्यान रख सकती है यूपी सरकार बिकुत अपरे सरकार फिराल तो सालेश्याग करोड का बजट का अनुमान है इसमार प्रस्के जाएगा और इसके लाबा कितां से लेके सिक्षा से लेके में सेक्टर को तमाम से बैतर बनाने चुकि माना जा रहा है वी तीन जून को ग्रांड बेकिंग सेरेमनी भी होनी है बड़ी इनमेस्टर सम्मेट होने इसे उसे बड़े-बड़े उत्युपती भी आने है तो निसके रूप से यहां पर जो बड़ेट रहेगा तो में से लिए जाएगा तो तमाम यहां पर बड़े फैसले बजट के दौरान लिए जाएंगे एँ के ताम लगाटार बढ़ रहे है अने बाले समय में अगर मैंदे कि बात करूंग सब्सक्रावठी के बड़ेती कि सफना प्राइग सब्सक्राइग थैद्सेंगे करके और तमाम पज़वाब करके और पैटर्ल डीजल की तमाम कीमतों के अगर रोक लगा सकते हैं तो दिशुरी से आने वाले समय जन्ता के लिए किस पादेबन ताबित हो सकता है जो बिलकुल बहुत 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 शुक्रिया मासे जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के ल फरीदाबाद के बलमगर सब्सी मंटी में मूल भूत सुविधा नहीं मिलने से नाराज सबी आड़तियों का कहना है कि मंटी में पिछले कई सालों से पीने के पानी की सुविधा नहीं है और मंटी के अंदर बरसात के समय कई फुट पानी भर जाता है जिसके चलते सबी आड़त्यों के लिए आने वाला आने वाली सबसी की गाड़ियों के रास्ते भी बंद करने पड़ जाते हैं जिसको लेकर मंद्री कृष्ण पाल गुर्जर से शिकायत भी की गई है लेकिन उनके परिशानियों का अब तक निस्तारण नहीं हो पाया है मंद्नी में मिटिंग की गई है वो इसको लेकर की गई है कि जो हमारा जो मैंन कट है जीटी रोड का जिससे हमारी इंट्री होती थी गाड़ियों की हां मंडी के अंदर लाखों आद्मियों का हावा कवन है जो सरकार की तरुब से बंद कर दी गई है जिसके लिए हमने परक्रिया वो तुम आम जो ऐसे भी तुम करोगे मैं उसके साइंग दरके वो पुल्ज का काम दो चलेंगा चलता रहेगा फिलाल इनको एक कट दो यहां से क्रिशन पाल हमारे केंद्रे मंत्री जी आई थे कि वहीं कट खुल जाएगा अभी तक तो खुला नहीं है जी आप सब्सक्राइब कर रहे हैं कारवा यह खुला देंगे आपके बर्साथ के मौसम में तो मंडी स्वानल लाइजी यहां तो पानी भर जाता है गुटने गुटने जुकानों के अंदर तक पानी बुच जाता है हमारी तो मूल एक तो समस्या यह है कि यहां पर कट है यहां इस वाले तंग करते हैं आउट साइड चलते हूं रॉंग साइड तो उससे यानि उसमें यानि बहुत दिक्कत होती है जो यानि सौ सपचास पचास रुपे उनसे लेते हैं तो भ्योपार पे बहुत असर पढ़ रहा है इस खबर पर मासाद फरीदबाद से समद आता मनोज जुड़ चुके हैं मनोज जसरह से आड़तियों के परेशानिया सामने आ रही हैं और उन्होंने बताए कि बारिश के मौसम में पानी भर जाता है एक बार फिर मौनसुन दस तक देता नजर आ रहा है और काफी परेशान थितै करने से सब्दद कर देऊ तो मन्डी में टो अगर देता है suv either that श्यासी के सनौ अधिकारितर लगा रही है और मंतरी है उनको भी लिखी तुरू में सिकायद दे चुके हैं अगर बात करें समस्या की तो कितने समय से समस्या करना करना पड़ रहा है सभी व्यापारियों को मंडी के सभी आरतीन में रोष है और उसको नेकर सकायटी वी दे चुके हैं पर पिछले करीवर पांसे छे साल हो तुगे और इस समस्या से जूज रहे हैं जिसके चलते ना तो पीने का पानी की सभीदा है और ना जो बरसात के चलते जो पानी खटा होता है ना उसकी निकासी क को पमादान जी जहां तक कि सरकार हर घर तक जल पहुछानी की बाहत कर रही है जल से जुड़ी कई ऐस यूजनाए हैं जिनको जंते तक पहुचाने की बाहत कर रही है वही अगर अगर आरतीों को इन समस्याव का सामना करना पढ़ रहा है तो इसके सम्मन्द में क्या को शि जो बिलकुल बहुत बहुत शुक्रिया माइसा जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर माइसा समधाता मनूद जुड़े थे फरीदबाद से रुकर तेगली खबर का अलीगड के महुआ खेड़ा थाना इलाके के सागवान सिटी में कई परिवारों ने अपने घर के बाहर मकान बिकाओ है कि पोस्टल लगाते हुए बिल्डर पर उत्पीडन का आरोप लगाया है वहीं इस दौरान लोगों ने कहा कि बिल्डर कालोनी में बने पार्कों में दलीतों के किसी भी कारिकरम का आयोजन नहीं होने देते हैं जिससे लोग पलायन करने को मजबूर है तस्थीरों में देख सकते हैं आप अपने मकान को बिकाओ पोस्टर लेके खड़े हुए हैं कि ये मकान बिकाओ है पलायन करने को लोग मजबूर नस दरार है अध्यगी बताई क्या मामला है कि सागवान सिटी में लोगों ने अपने मकान के बाहर जो है मकान बिकाउ के पोस्टर लगा रखे हैं तक्रीवां 80-85 मकानों के बाहर पोस्टर लगे हैं क्या मामला है पूरा देखिए अलीगड में उत्तर बिदेश में ये बहुत ही बड़ी बिंडम मना हैं कि दलितों के 80-85 मकानों पर मकान बिकाउ है के बोर्ड लगे हैं यहां के जो लोग हैं वो इनके साथ भेदभाव करते हुए बाबा साहिब की जनर्म सर्थ के अपसर पर उनको भंडारा नहीं करने दे रहें इनको जाद सुदक सब्दों से इस्तेमाल करते हैं और अपना अपमान को सहते हुए यहां के लोगों ने पलायन करने की और लिख दिया कि हम लोग यहां से मकान बेख के पलायन करना चाहते हैं धर्म परवर्तन करना चाहते हैं इन लोगों ने जिलादिकारी को कप्तान को मुख्यमंत्री को सब देगा लेटर भेजिए लेकिन कोई सुनने वाला आज इनकी है नहीं इसलिए हमें यह पता लगा हम लोग इनके इसलिए यहां पर पहुचे कि इनको न्याय मिलना चाहिए इनकी बात प्रसासन को सासन को सुननी चाहिए जो इनका अभान इ एड़ा स्थित एक कॉलोनी के में निवासी एक वर्ग विशेष्के वैक्तियों दोरा वहां के कॉलोनी के प्रबंधन पे आरोप लगाया गया कि अम्बिटगर जैनती के उपलक्ष में उनके दोरा कॉलोनी में एक प्रोग्राम का यह जिन किया लाना था जिसके संबंध मे उनको जो प्रबंधन के तरफ से कोई स्थान निर्दारित नहीं किया गया जिसको लेके उस समय पे विवाद उत्पन हुआ था उसी विवाद को लेके कल इनके द्वारा विरोध किया गया और अपने मकानों पर कुछ पोड लगाए गया इस सूचना पर मौके पर पुलिस और प्रसाशन की टीम पहुंची है और दोनों पक्षों से वारता करकर समस्या जानकारी की जा रही है तता उसका निराकरण का प्यास किया जा रहा है तो अलिकर से की खबर सामने आ रही है जहां लोग पलायन करने को मजबूर है पूरे परिवार के साथ और बात कही जा रही है कि प्रतारत किया जा रहा है कुछ लोगों के द्वारा और इस खबर पर मैंसे समधा था नितेश माहिश औरी जुड़ चुके हैं अलिकर समधा थ जाएंगे किस तीज को लेके विवाज शुरू हुआ और क्या कुछ परिशानियों को सामना करना पड़ रहा है सानिय लोगों को कद लिखाल को लतातूWind ये पूरा मामला मोगया खेडा खाने के है इसमें एक पॉस क凔्स को लोनिय जिसका नाम है सागवान सिटी जिसमें पानसोब परिवार से आधिक लोग है और ये इचनी ऑड़ी कोलोनिय में हर पार्ट्वान गोर रहते हैं चोड़ा ये हैं Türkiye ए पाजवान उन्होंने मना तिया कि इस प्रोग्राम को आप यहां पर ना करें इस प्रोग्राम को आप मारा स्कूल है पाजवान स्कूल के नाम तरहें आप इस प्रोग्राम को करें यह एक बजा रही इस प्रीजन को लेकर वो उनका प्रोग्राम नहीं हो पाया जी, तो यह प्रोग्राम ना होनी के बाद रोज भी देखने को मिला लोगों में, तो इसके बाद किस तरह से विवाद बढ़ता हुए नजर आ रहा है? बात की गई बात की है और अभी इस्टिटी सामान नहीं है और दोनों पक्षों बात चल लए है विवाद को फुल्जाने का तार रिखिया जा रहा है तो पलायन करने के अखिर क्या बजा नजर आ रही है पलायन के अगर बात करेंगे तो सिर्फ एक चोटी सी यही बजा है कि उनका 14 अपरेल को प्रोगाम नहीं किया जानी जाया है जाया है जी बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया हमां साथ जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस ख़़र पे हमां से समधाता नितेश महाईश्वरी जुड़े थे तो कई न कई लोगों में नाराज़गी देखने को मिल रही है और इस नाराज़गी की वज़े से ही लोग पलायन करना चाहा रहे हैं और अपने घरों के बाहर मकान विकाऊ है के पोसर बैनर लगा दिये हैं चार बजी की चार बड़ी खबरों में फिलहा लेता ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार